गुड मॉनिंग अब्डीवन वेलकम टो एक्जाम और्बिट क्लासेश तो कैसे हैं आप सभी आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगे तो फैंट्स आज है 14 जन्वरी और आज के सेशन में 14 जन्वरी से बनने वाले सभी म महत्पून कोईशन के बारे में डिस्क्स करेंगे अगर आप किसी भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्पून रहने वाला है तो एक बार आप सभी क्लास को जल्दी से शियर कर देंगे सेसन स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको देना है कमेंट्स वॉक्स में सांति कुमारी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचे बनी है तेलंगाना उत्तर प्रदेश असम या फिर हर्याना इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा सेशन के लास्ट में तो चलिए डिसकस करते हैं पहला सवाल है कि संयुक्त राष्ट के 28 जलवायू परिवर्तन सम्मेलन जिसे हम कॉप कहते हैं सौट में यानि कि कॉन्फरेंस ऑप पार्टीज 28 जो है इसके जो अध्यच है वो कौन बने है तो फ्रेंट्स इनका नाम है सुल्तान अल जावीर याद रखेंगे आप सभी साथी मै आपको याद रखना है कि जो कॉप 28 है इसकी मेजवानी कौन करेगा संयुक्त अरब अमीरात करेगा यह आपसे पूछा जा सकता है वही आपको बता दें कि कॉप 27 की जो बैटक है या इसकी जो मेजवानी है वो मिस्र ने की थी किस ने की थी तो मिस्र के दुवारा की गई जिसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे तो आपको याद रखना है कि मेजवानी संयुक तरव अमीराथ करने वाला है डिस्कस कर लेते हैं कॉप के बारे में क्या खिरिये है क्या तो देखें कॉन्फरेंस और पार्टी यू एन एफ ट्रपल सी के अंतरगत आता है इसका गठन 1994 में किया गया था यू एन एफ ट्रपल सी की स्थापना बायू मंडल में ग्रीन हाउस गयस सांदर्ता को इस्थिर करने की दिशा में काम करने के लिए की गई थी यानि कि इसका जो सम्वंध है वो किस्से है तो याद रखेंगे ग्रीन हाउस के ऐसे ये सम्वंधित है कॉप UNF ट्रपल सी का सरवुच निर्ने लेने वाला प्राधिकरण है जिसकी हर साल बैठक आयोजित की जाती है और इसमें निर्ने लिये जाते हैं कॉप सदस्यों दुवारा बर्स 1995 से हर साल बैठक का आयोजन किया जा रहा है अब यहां पर महत्तपूर्ण हो जाता है कि 1995 में जो कॉप फरस्ट हुई थी यानि कि कॉन्फरेंस और पार्टी की जो पहली बैठक हुई थी ये कहां पर हुई थी तो फ्रेंट्स याद रखेंगे पहली बैठक बर्लिंग जिर्मनी में आयोजित की गई थी ये बहुत पूछा जाता है याद करेंगे आप सभी UNFCC में भारत, चाइना, अमेरिका सहित 198 दल सामिल है अब आपको यहाँ पर याद रखना है कि भारत भी इसमें सामिल है इसलिए ये महतपून हो जाता है और एक्जाम में पूछ लिया जाता है डिस्कस कर लेते हैं COP 27 के बारे में यानि की जलवायू परिवर्दन पर 27 संयुप्त राष्टो फ्रेमबर कन्वेंशन ये कहां पर हुआ था तो मिस्र के सर्म अल सेख में इसकी बैठक होई थी याद रखेंगे ये स्थान पूछा जा सकता है कि ये कहां पर है 2022 में सुर्खियों में रहा तो आपको याद रखना है ये एजिप्ट में है अब ये जो कॉप 27 बैठक है ये इसलिए भी महत पून हो जाती है क्योंकि प्रधान मंतरी नरेंत्र मोदी जी दुवरा शुरू की गई एक वैश्विक पहल जिसे हम कहते हैं लाइप लाइप का फूल फॉर्म है लाइप स्टाइल फूर्दा इन्वाइर्मेंट संयुक्त रास्ट जलवायू सम्मेलन यानि की कॉप 27 की थी पहली बैठक जैसा कि अभी हम डिस्कॉस कर चुके हैं वर्लिंग में हुई थी और भारत में अगर पूछ ले भारत के परिपिक्ष स तो याद रखेंगे 2002 में कॉप 8 जो है इसकी बैठक या इसकी जो मेजवानी है वो नई दिल्ली ने की थी यानि कि भारत में यह हैं बैठक आयोजित की गई थी तो यह हमने डिस्कॉस कर लिया कॉप से सम्मंदित वेशिक इन्फॉर्मेशन अब जान लेते हैं संयुक्त अ इसकी मेजवानी कौन करने वाला है तो यह संयुक्त अरब अमीरात के दुवारा की जाएगी और हाली में इसकी जो घोशना है या इसका जो अनौसमेंट है वो डवलू टीयों की महा ने डेसक नागोजी ऑंकोजो एबेला जी के दुवारा किया गया था किस देश ने चंद व्यापार समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं सयुक्त अरब अमीरात के साथ पहली विश्वो मीडिया कॉंग्रेस कहां पर हुई तो इसका आयुजन आबुधाबी में किया गया था और इसका जो उदगाटन है वो हमाले देश के विदेश मंत्री एल जैसंकर जी के दुवार किया गया था सयुक्त अरब अमीरात की राजधानी आबुधाबी है यहां की मुद्रा को कहते हैं UAE दिरहम यहां के वर्दमान में प्रेसिडेंट सेक मोहमद विन जायत अल नहयान है ओडर ओफ जायत इस अवोट के बारे में आपको याद रखना है यह सयुक्त अरब अमी में देखने को मिलेगा तो अगर आप तो पहली बार चैनल पर बिजट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा साथी बेल आइकन दवाना बिलकुल न भूले जिसे आप सभी को जो क्लास का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा इस क्लास की पीडिय सामिल करने का फैसला किया है तो फेंस किस देश की सरकार दुवारा या फैसला किया गया है तो याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया और साथी में आपको याद रखना है कि भारत ने हाली में ऑस्ट्रेलिया के साथ मुप्त बयापार समझोते पर भी हस्ताक्षर कर दिये हैं तो पुलों में पंजाबी भासा को सामिल करने के यह फैसला किया है ऑस्टेलिया में पंजाबी बोलने वालों की जो संक्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है इस देश में पंजाबी भासा सबसे तेजी से बढ़ने वाली भासा बन गई है तो यह आप से पूछा जा सकता है औ नहां पर न्यूजिलेंड आपको दिखाई दे रहा होगा तो सिग्रेट पर आज इवन जो प्रतिबंद लगाया गया है वो किस देश के दुवारा लगाया गया है तो यह पॉइंट आप याद रखेंगे न्यूजिलेंड नहीं यह लगा दिया है ना पूछा जा सकता है दाउंस कहते हैं ऑस्टेलिया की राजधानी कैनबरा है ऑस्टेलिया के बरतमान में पी-एम कौन है इनका नाम आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे साथी में मर्रे और डालिंग जो दो प्रमुक नदिया है यह उस्टेलिया में बहती है ग्रेट डिवाइडिंग यह उस्टेलिया एक मात्र ऐसा महादीफ है यहां पर एक भी वालकैनो यानि की जुआला मुखी नहीं है यह आपसे पूछा चा सकता है आगे बढ़ते हैं तो यहां के पी-एम है एंथनी अलबनी जबकि यहां के राज जी के प्रमुक है विटे सम्राथ किन चाल्स तरती ह है मुद्रा ऑस्टेलिया ही डॉलर है और राजधानी है कैनबरा अगला सवाल है कि गंगास अगर मेला कहां लगता है तो फैंस गंगास अगर मेले का आयोजन किया जा रहा है पच्छिम बंगाल में कहां पर लगता है यह मिला पच्छिम बंगाल में आए डिसकस करेंगे इ हिंदू तीरत इस्तल है और यह हड़ साल मकर संकराती यानि की 14 जनवरी के दिन सैकडो हजारो हिंदू गंगा नदी और बंगाल की खाड़ी के संगम पर एक पवित्र डुक्की लगाने के लिए एकटा होते हैं और कपिल मुनी मंदिर में पूजा करते हैं गंगा सागर मेला क मेला के त्रमासिक अनुस्ठान इसनान के बाद मानव जाती की दूसरी सबसे बड़ी मंदली है गंगर्जागर भार्टिय राज्य पच्छिम बंगाल में दच्छ 24 पर गनाजिले के काकदीब उपकंड पर एक गाउं है ये दीब आपको याद रखना है पूछा जा सकता है कि खबरों में रहा काकदीब किस राज्य या केंद्र सासित प्रदेश में है तो याद रखेंगे आप सभी ये कहां पर आता है पच्छिम बंगाल में डिस्वस कर लेते हैं मेला लेटिस्ट करेंट अफियर तो भारत में 24 नवंबर 2022 को स्वेडिस सिक्षा मेले का जो दिया गया था वहीं बात की जाए कुम्ब मेली की तो चार जगों पर लगता है परियाग राज हरिद्वार उज्जैन और नासिक पिरतेक 12 वर्स में यह मेला आयोजित होता है सौनपुर मवेशी जो मेला है यह बिहार में गंगा और गंडक नदी के मिलन इस्थल यानि की स पियाग राज में लगता है चंडर भागा और पुषकर मेला यह दोनों ही मेले राजस्थान ट्राज में लगते है सूरज कुंड मेला लगता है हरियाना में और अंबो वाची का जो मेला है यह असम में लगता है तो यह भारत के कुछ प्रमुक मेले हैं जिनके बारे में आ महां मैप में आप सभी देखेंगे राजधानी कॉलकाता है और कॉलकाता किस नदी के किनारे है फेंट्स तो फुगली नदी के किनारे है यहां की बरतुमान में सी एम मम्ता वनर जी है अब आप मुझे बताएंगे कि पच्छिम बंगाल के बरतुमान में गवनर कौन है इनका नाम आप सभी को comments box में लिखना है साथी में याद रखेंगे कि 2023 में underwater जो metro है देश की पहली ये कहां चलेगी तो ये पच्छिम बंगाल में चलेगी विश्वस्वास संगठन WHO ने किस देश को Ebola वाइरस से मुक्त होनी की घोशना कर दी है तो फैंट्स WHO ने गोशना की है किसको यूगांडा यूगांडा कहां पर आता है तो ये अफरीका महादीप में इस्तित एक देश है जिससे पून तरह से Ebola से मुक्त घोशित कर दिया गया है किसके दुवारा WHO के दुवारा विश्वस्वास संगठन के तुवारा Ebola वाइरस के बारे में डिस्कस करें तो इससे पह अखली बार 1906 में Ebola नदी के पास खोजा गया था जो अब कांगू लोकतानफरिक गणराज्य है Ebola नदी अगर पूछ ले तो याद रखेंगे अफरीका महादीप इस रोग का पहला मामला दिसंबर 2013 में गिनी में दर्ज किया गया था गिनी भी कहां पर आता है अफरीका और मानब से मानब संचरण के माध्यम से मानब आबाधी में भी यह वाइरस फैलता है एर बैवो वैक्सीन लोगों को जेरे Ebola वाइरस पिर जाती से बचाने में कारगर साबित हुई है तो यह वैक्सीन आप याद रखेंगे यह किस वाइरस से संबंदित है तो यह Ebola वाइरस से संबंदित है डिस्कस करेंगे यूगांडा के बारे में तो यहां अफरीका महादीप में देखेंगे यूगांडा और यहां पर आप देखेंगे इसके जश्ट साउथ में आपको दिखाई देगी लेक ओफ विक्टोरिया तो किस महादीप में आता है यह अफरीका महाद यूगांडा गड़राज पूर भी अफरीका में इस्थल रूट तेस है यूगांडा की राजदानी कंपाला है और यहां की मुद्रा को कहते हैं सीलिंग वर्तमान में यहां के प्रसिडेंट है यो बेरी मुसे वैनी तो ये यूगांडा के बारे में वेशिक इनफोर्मेशन आप सभी को याद रखने हैं, अगला जवाल है कि पिरसित भार्टीय सास्त्रिय संगीत के गायक पंडित मणी परसाथ का निधन हो गया, उन्हें किस वर संगीत नाटक अकादमी पुरुसकार से सम्मानित हिया गया, तो फिरंस इन्हें संगीत नाटक जो अकादमी पुरुसक में हुआ था अब आपको बताना है कि बढ़धा बढ़तमान में किस राज्य में आता है उस राज्य का नाम आपको बताना है कमेंट्स बॉक्स में कुछ महत्वण प्रसिद्द निधनों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं जो कि सुर्खियों में रहे मसूर सिंगर लीसा मेरी प्रेसली का निधन हो गया वहें किस देश की निवासी थी तो फैंट्स ये अमेरिका की थी पूर्ब केंद्रिय मंत्री सरद यादव का निधन हो गया इनका जन्म कहां पर हुआ था तो याद रखेंगे इनका जन्म मद्द प्रदेश के फोसंगा बात में हुआ था द्रविट भासाओं के विशेश अग्य विटिस भासाविद जिनका नाम है रुनाल्डो ई असर का निधन हो गया है कश्मीर के पहले ग्यानपीट पुरुसकार बिजेता रचनाकार रहमान राही का भी निधन हो गया है अगला जवाल है कि टाटा पावर हाउसिंग सुसाइटी के लिए भारत का पहला सूलर प्लांट कहां इस्थापित करेगा तो देखे टाटा पावर ने ये घोशना की है कि हाउसिंग सुसाइटी के लिए जो पहला सूलर प्लांट है ये महरास्ट में लगाया जाएगा कहां पर तो याद रखेंगे आप सभी ये प्लांट लगेगा महरास्ट में डिसकस करेंगे सूलर पावर से सम्मंदित प्रशनों के बारे में तो टाटा पावर ने किस राज में भारत की सबसे बड़ी पानी पर तैरती हुई सूलर पावर पर योशना की शुरुवात की तो इसके शुरुवात 2022 में केरल में की गई इंडोर सोलर कोकिंग स्टम जिसका नाम है सूर नूतन को किस ने बिक्सित किया है तो इसे इंडियन ऐल के दुवारा बिक्सित किया गया है किस देश ने दो हजार अठाइस में निरंतर बिजली प्राप्त करने हे तू अंत्रिच में एक सौर उजा सयन सुरू करने की योशना का प्रस्थाव रखा है तो ये प्रस्थाव चाइना के दुवारा रखा गया है अगला सवाल है कि किसे व्यवसाई एवं सामुदाई कल्य के छेत्र में उल्लेखनिय योगदान के लिए प्रवासी भारतिय सम्मान पुरुसकार से सम्मानित किया गया है तो फ्रेंट्स ये जो पुरुसकार है ना दुरोपती मुर्मु यानि की राश्टुपती जो भारत की है इनके दुवारा अमित केलास चंद्रलाठ को दिया ग रहा है तो पॉलेंड के प्रवासी राजस्थानी अमित केलास चंद्रलाठ को राश्टुपती दुरोपती मुर्मु ने वैवर्शाय एवं समुदाइक कल्यान की छेत्र में उल्लेखनिय योगदान के लिए प्रवासी भारतिय सम्मान पुरुसकार से सम्मानित किया है प् गिदाना है कि असकी थीम किया है इस वार की एलसमीं और थारत का पहला उतकेष़ता किंद्र पहांस शुरुसके के लिए तो भारत का उतकेष़ता केन्द कहाँ खुला जाए गाग Skillshare और यह खुला जाएगा जल्द ही इसके लिए 10 एकड का केंपस भी तयार किया जाएगा किस देश के सांती रक्षकों को अनुक इंडिया सेवा के लिए संयुक्त रास्ट पदक से सम्मानित किया गया है तो फेंट्स ये जो पदक है न ये भारत के सैनिकों को दिया गया है किसके दुवारा संयुक्त रास्ट के दुवारा तो देखे दच्छिडे सुडान में संयुक्त राष्ट मिशन में सेवरत 1000 से अधिक भारतिय सांती सैनिकों को एक पुरुसकार समारों में सम्मानित किया गया पहली बार भारतिय सेना की एक महिला अधिकारी जिनका नाम है मेजर जैस्मीन चड़ा ने अपर नाइल में पुरुसकार समारों में भारतिय दल की परेड का नेत अत्व किया तो इनका नाम आप सब याल रखेंगे विश्व बैंक की वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट के अनुसार दो हजार तेइस और चौवीस में भारत की अपेच्छित आर्थिक ब्रदीदर कितनी है तो फेंट्स ब्ल्ड बैंक के अनुसार ये जो ब्रदीदर है वो रही है 6.6 परसेंट आगे डिस्कस कर लेते हैं बल्ड बैंक के बारे में तो विश्व बैंक की स्थापना 1944 में हुई थी इसका मुख्याल है अमेरिका की कैपिटल यानि के वौंसिंग अटन डिसी में है अध्यश बरतमान में डेविट माल पास है विश्व बैंक के मुखे अर्थसास्त्री के रूप में नामित किया गया है इंदर मीत गिल को इसका जो उद्देश है वो सदसे राष्टो को पुनर निर्माड और विकास के कारियों में आर्थिक साहता देना क्लास की शुरुवात में जो क्वेशन मैंने आप से पूचा था कि सांती कुमारी किस राज्जी की पहली मह मुख्य सचिब बन गई है तो यह तेलंगाना की बनी है जिनने आप सभी पिक में देख सकते हैं अब आप मुझे बताएंगे कि हाली में उत्तर प्रदेश की पहली महिला कमिस्टर कौन बनी है इसका आंसर आपको देना है कमेंट्स पॉक्स में तो पिक में आप सभी इन्ह भारत का पहला उस्चहusion 20 कि स्टेक Battle दुआ है तो इसे आई बिक सिठे किया है 2 fil ऐनुर अमिनूर मनाया जाता है तो कोटा जन जाती दुवारा मनाया जाता है unclear पर तमिलारू में किस देश की सरकार ने 2030 सेबा निर्मित की आयोड बासट वर्स से बढ़ा कर चोंसट वर्स करने की घोशना की है फ्रांस ने इंदोर में आयोजित मद्दप्रदेश गिलोबल इन्वेस्टर के साथ में संस्करण की धीम क्या है मद्दप्रदेश दा फ्यूचर रेडी स्टेट सोयूज MS 23 अंध्रेच यान किस देश का है तो ये है रसिया का किस रेल्वे को रेल मंत्री राजभासा सील्द का प्रत्थम पुरुसकार दीनी की घोशना की गई है तो ये उत्तर मद्द रेल्वे को दिया जाएगा केंद्रिय मंत्री सर्वानन सुनोवाल ने के सहर में स्कूल ओफ लॉजिस्ट बॉटर वे एंड कम्यूनिकेशन का उधगातन किया है तो ये उधगातन अगर तला यानि कि तिर्पुरा में किया गया है आरबियाई के डिप्टी गवननर है माइकल पात्रा और इनका कारिकाल एक बर्स के लिए बढ़ा दिया गया है ACI जलब अच्छी गढ़ना दो हजार तीज के अनुसार हार्टीय स्कीमर के लिए एक प्रमुकेवं सुरच्छित निवास इस्थान बन गया है आंध्रु प्रदेश का गोदा वरी वाला टठ सुर्चरीता सिंपनी ओफ गंगा का आयोजन कहां पर किया गया तो इसका आयोजन उत्तर प्रदेश यानि की वारणासी में किया गया तो ये था कल का करेंट अफियर अगर डिटिल से जानना है तो कल की कला ज़रूर देख लिएगा अब डिस्कस करते हैं टॉप टेन स्ट्राटिक जी के कुईशन इन वेतवा लिंक के बीच कौन सा टाइगर रिजर पढ़ता है पन्ना टाइगर रिजर मातर टीला परियोजना किस नदी पर है तो ये वेतवा नदी पर बनाई गए है हिंदी भाजा की लीपी कौन सी है देव नागरी सबसे प्राचीन वेद कौन सा है रेख बेद किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है राष्ट पती सूर्य में कौन सा तत्व सरवाधिक मातरा में पाय जाता है हाइड्रोजन पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर और स्रे नगर को कौन सा दर्रा जोडता है बुर्जिला दर्रा लोदी बंस का संस्थाप कौन था बहलूल लोदी मनिश्य में गुड़ सूत्रों की जो संक्या है ये कितनी होती है फोर्टी सिक्स कल की ग्लास में कुछ सवाल आप से पूछे गए थे इनके आंसर एक बार देख लेते हैं किस देश को पीछे छोड़ कर भारत विश्व इस्थर पर तीसरा सबसे बड़ा ओटो वाजार बना है तो फ्रेंट्स भारत ने जापान को पीछे छोड़ दिया है सामाजिक और भावना आत्मक सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सहर सुविश्य सिक्षा कालिकरम की शुरुवात किसने की है तो सही आंसर था आपसंसी तिरपुरा सरहूल जो फेस्टिवल है इसका आयूजन किया जाता है जारकंड में अब आप सभी के लिए कुछ सवाल है जिनके आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में तो पहला सवाल है कि ड्रग कंट्रोलर जर्नल ओफ इंडिया ने भारत में निर्मित पहले इबोला वैक्सीन के किस देश के निर्यात को मनजूरी दे दी है किस देश के राष्ट पती जो वाइडन ने भारती मूल के अमेरिकी नागरिक जिनका नाम है कृष्णा बवी लाला को प्रसिडेंसियल लाइफ टाइम अचीप्मेंट पुरुसकार्ट से सम्मानित किया राष्ट बंडल खेलो का आयोजन भारत में किस वर्स किया गया था भारती राष्ट ये कॉंग्रिस के पहले अध्यच कौन थे तो फ्रेंट्स इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में आज का ये शेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताएगा अगर क्लास अची लगी हो तो क्लास को जादा से जादा शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा मिलते हैं नए शेशन में एक नए टॉपिक के झाल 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 झाल